Hare Krishna everyone, welcome back to my channel Radhe Krishna ki Rasoi. तो Radhey Krishna ki Rasoi में आज मैं बना रही हूँ bajare ke ate ki tikiya. तो मैं आज बाजरे के आटे की तिल वाली टिकिया बना रही हूँ, जो सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। तो इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए क्या सामग्री चाहिए वो मैं आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले मैंने लिया है बाजरे का आटा। बाजरे का आटा मैंने लिया है डेढ़ कटोरी। आप अपने फैमिली मेम्बर्स के हिसाब से आटा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये मैंने डेढ़ कटोरी आटा लिया है। और इस डेढ़ और उसके बाद मैंने लिया है थोड़ा सा गुड़। वो आप अपने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें कि आप कितना मीठा खाना पसंद करते हैं। और उसी गुड़, उसमें मैंने डाले हैं थोड़े से तिल, लगभग आधी मुट्ठी तिल डाले हैं मैंने। और इन दोनों चीज़ों को मैंने थोड़े से गुनगुने पानी में भिगो दिया भिगो दिया है, जिससे कि हमारा जो गुड़ है वो पानी में घुल जाए। और उस पानी को आपको बाजरे के आटे में डाल देना है। और उस पानी को बाजरे के आटे में डालने के बाद आपको आटा गूंद लेना है। और आपको ज़रूरी नहीं है कि आपका आटा, सारा आटा उसी पानी से लग जाए, आपको जो है पानी एक्स्ट्रा में लेने की ज़रूरत पड़ेगी। आप उस पानी को पूरे को डाल दीजिए, थोड़े से गुड़ को पानी में भिगो के, और आप वो सारा पानी अपने आटे में डाल दीजिए। और उसके बाद आप एक्स्ट्रा पानी ले लीजिए, सादा पानी, उससे आप अपना आटा गूंथ लीजिए। तो ये देखिए मैंने अपना आटा लगा के तैयार कर लिया है। इसको ना ज़्यादा, बहुत ज़्यादा टाइट रखना है और ना ही बहुत ज़्यादा ढीला रखना है। तो और उसमें मैंने डाला दो चम्मच रिफाइंड ऑयल, और इसको रिफाइंड ऑयल डालने के बाद इसको अच्छे से सेट कर देना है आटे को। तो मेरा आटा बिल्कुल सेट है लग के, और मैं इसकी टिकिया बनाना शुरू करूँगी। तो मैंने एक कढ़ाई में अपना रिफाइंड ऑयल या सरसों का तेल, आप कुछ भी रख, गरम करने के लिए रख दीजिए। और छोटी-छोटी लोइयाँ लेकर और हाथों से आप देख सकते हैं इस तरह से पटक पटक के अब इनके छोटे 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 टिकरी टाइप से बना लीजिए। अगर आपके हाथों में बाजरे का आटा चिपकता है तो आप थोड़ा सा ऑयल भी अपने हाथों में लगा सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने कुछ बाजरे की टिकिया बना के तैयार की हैं और ऑयल मेरा गर्म हो चुका है। तो उसमें मैं ये अपनी जो टिकरी हैं वो डाल दूँगी। तो आपको इन्हें बहुत ज़्यादा तेज़ फ्लेम पर इनको नहीं सेकना है, मीडियम फ्लेम पर सेकना है। और आप चाहें तो अपनी जो फ्लेम है वो धीमी भी कर सकते हैं, बिल्कुल स्लो कर सकते हैं, जिससे कि जो आपकी टिकियाँ हैं वो कुरकुरी बनेंगी, भुरभुरी बनेंगी। अगर आप तेज़ फ्लेम पर इसको सेकेंगे तो आपकी जो बाजरे की टिकिया है वो अंदर से कच्ची रह जाएगी। तो हमको मीडियम या स्लो फ्लेम पर इसको अच्छे से सेक लेना है, कुरकुरी होने तक हमको इन्हें सेकना है अच्छे से। तो ये देखिए आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ रहा है मेरी टिकिया पर, सुनहरा कलर आ चुका है और खूब अच्छे से ये कुरकुरी भी है अंदर से। तो इनको हम अलग प्लेट में निकाल लेंगे।
तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं सारी मेरी बाजरे की टिकिया बनकर तैयार हैं। मैंने अभी थोड़ी सी बनाई है और मैं, मेरा आटा बचा हुआ है उसकी मैं और बनाऊँगी। तो डेढ़ कटोरी आटे से आपकी बहुत सारी टिकिया बनके तैयार हो जाएँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी बाजरे की टिकिया बनने के बाद इस तरह की लगती हैं और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो आप भी अपने घर पर एक बार ज़रूर ये बाजरे की टिकिया बनाएँ और मुझे बताएँ कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सर्दियों में ये bajare ke ate ki tikiya ज़रूर बनाकर खाइए। बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होती हैं और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होती है। इन्हें डायबिटीज़ वाले लोग भी खा सकते हैं क्योंकि इसमें गुड़ डला हुआ है। तो आप प्लीज़ बनाइए और खाइए। राधे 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 आप सभी को फिर से हाजिर होंगी एक नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए राधे राधे, गुड बाय, जय श्री कृष्णा।